नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। बिग बॉस सीजन 17 के घर से नील भट्ट का शॉकिंग इविक्शन हो चुका है दोस्तों। और नील भट्ट जाने से पहले अंकिता लोखंडे को लगाया गले, उस अंकिता लोखंडे को गले लगाया जिसकी कभी नहीं बनी पूरे सीजन भर अंकिता लोखंडे से नील भट्ट की। और साथ ही साथ अंकिता लोखंडे को लेकर कहा कुछ ऐसी बात नील भट्ट ने जिसकी वजह से सभी घर वालों को लगा दोस्तों सबसे बड़ा झटका। सभी घर वालों के होश जो है पूरी तरह से उड़ गए। आइए आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में आप सभी दर्शकों को यही बात। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। बिग बॉस सीजन 17 के घर से बेघर हो चुके हैं नील भट्ट। और नील भट्ट का इविक्शन की खबर जब सुनाया बिग बॉस के घर के अंदर सलमान खान ने, तब नील भट्ट जो है काफी ज्यादा जो है उन्हें झटका लगा, क्योंकि उनको तो ये भी नहीं लग रहा था कि उनका इविक्शन इस तरह से होगा, साल के अंत में जाकर होगा। अब ऐसे में नील भट्ट की इविक्शन की न्यूज जब सलमान खान ने सुनाया तो सारे के सारे घर वाले जो है पूरी तरह से शॉक रह गए। मुनव्वर फारूकी, साथ ही साथ यहां पर अंकिता लोखंडे, अभिषेक कुमार, किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उनका भी इविक्शन जो है वो होगा। उनको ऐसा लग रहा था कि रिंकू जी ही जो है उन्हीं का सिंगल इविक्शन हुआ है, लेकिन डबल इविक्शन हुआ। अब ऐसे में आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, अंकिता लोखंडे फूट फूट कर रोते हुए नजर आई। ना सिर्फ रोते हुए नजर आए बल्कि आपको बताना चाहते हैं अंकिता आ, नील के पास गई और नील से माफी मांगते हुए नजर आई। इसके बाद नील ने अंकिता को गले लगाया, अंकिता को गले लगाया और साथ ही साथ कहा, मैं पूरे के पूरे सीजन में तुम्हें मैं टारगेट कर रहा था, मैं पूरे के पूरे सीजन में सिर्फ और सिर्फ तुम्हें, तुम्हें तुम्हारे खिलाफ जो है मैंने गलत बोला, तुम्हें खोखला बोला और साथ ही साथ तुम्हारा कोई वजूद नहीं है ये मैंने कहा, लेकिन तुम्हारा वजूद इस घर में सबसे ज्यादा है अंकिता। अगर बिग बॉस सीजन 17 की ट्रॉफी को कोई जीत सकता है तो वो तुम जीत सकती हो। ये बात नील भट्ट ने कहा अंकिता के बारे में। और अंकिता बहुत ही ज्यादा जो है उदास दिखाई दी, क्योंकि नील भट्ट जो भी था जैसा भी था वो घर में अंकिता को टक्कर तो देता था। और अंकिता ने यही बात जो है वो कहा बिग बॉस सीजन 17 के घर के अंदर नील भट्ट के जाने से पहले। नील के बारे में उन्होंने कहा कि अब मैं किससे लड़ूंगी Bigg Boss 17 के घर में, तू ही तो एक था, तू ही तो एक सहारा था जिससे मैं लड़ती थी, जिससे मैं झगड़ती थी, अब तू मेरे पास नहीं रहेगा तो अब मैं किससे लड़ूंगी, किससे झगड़ूंगी, बचे हुए दिन तो मेरे पूरी तरह से बेकार जाएंगे। ये बात जो है नील भट्ट के लिए कहा अंकिता लोखंडे ने। तो यहां सारे के सारे घर वालों को बड़ा झटका लगा जब नील भट्ट ने अंकिता के बारे में ये कहा कि अंकिता तुम विनर बन सकती हो। ये बात जब कहा तो पूरी तरह से चेहरे सभी के उतर गए, सभी को लगा सबसे बड़ा झटका। तो ये चीज जो है आपको देखने को मिलेगा अपकमिंग वीकेंड, मतलब अपकमिंग Weekend Ka VAAR के एपिसोड में। कितने ज्यादा हैं आप एक्साइटेड दोस्तों इसे लेकर, कमेंट के थ्रू आप हमें ये बात जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट।